Very very good evening to all of you. स्वागत है आप सभी का sumit sir academy YouTube channel पर। इस सेशन में हम डिस्कस करेंगे प्रॉफिट लॉस पर बेस्ड एक बहुत ही अच्छा केसलेट। मतलब प्रॉफिट लॉस जब मैं कह रहा हूं तो उसका मतलब केवल वही नहीं होता जो आप प्रॉफिट लॉस चैप्टर में पढ़ते हैं, है ना। प्रॉफिट लॉस पर बेस्ड जो है केसलेट इनकम एक्सपेंडिचर या सेल्स एक्सपेंडिचर एंड प्रॉफिट पर भी डिपेंड कर सकता है, है ना। मतलब जो यूजुअली आप ट्रेडिशनली क्वेश्चंस करते हैं प्रॉफिट लॉस के, उनसे थोड़ा अलग हटकर थोड़ा सा लॉजिकल केसलेट यहाँ पर हम लेंगे, ठीक है। तो ज़रा देखिए, Rahim had lost the records he had maintained about the sales of seven articles in his shop. He could remember the following information. सात आर्टिकल की सेल के बारे में जो डेटा था वो रहीम से जो है खो गया। बस उसे कुछ कुछ पॉइंट्स याद थे जिसके थ्रू वो रिकलेक्ट करने की कोशिश कर रहा था सारी इंफॉर्मेशन। तो इंफॉर्मेशन उसको क्या क्या याद थी वो ये है कि all the values are multiples of thousand, मतलब जो भी प्रॉफिट की या सेल की या एक्सपेंसेस की वैल्यूज हैं वो सारी की सारी थाउजेंड की मल्टीपल है, ठीक है। Average sale of all the articles were forty five thousand which was the same as the sale of article four. Article one had the least sale, article six had the highest sale which was fifty two thousand. तो मैं ये चाहूँगा कि आप ना इस क्वेश्चन को एक बार पढ़ो। तो जैसे ये जो पैराग्राफ है इसमें आपको सेल के बारे में डेटा दिया गया है, ये जो पैराग्राफ है इसमें प्रॉफिट के बारे में डेटा दिया गया है, ये जो पैराग्राफ है इसमें एक्सपेंसेस के बारे में डेटा दिया गया है सात आर्टिकल्स का, राइट। इसको आपको कॉम्प्रिहेंड करना है और एक टेबल में कन्वर्ट करना है, और टेबल में क्या वैल्यूज होनी चाहिए, सात आर्टिकल्स के नाम, उनके expenses, sales and profit, right. ये आपको निकालना है। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, है ना, खुद से एक बार ट्राई करने की कोशिश करो before going through the solution, ठीक है। तो होपफुली आपने ट्राई किया इस वीडियो को पॉज करके, और अब मैं इसको डिस्कस करता हूँ। तो देखो, सबसे पहली चीज़ जो आपके दिमाग में आनी चाहिए वो तो ये कि sales minus expenditure equals to profit. Yes, sales में से जब हम एक्सपेंडिचर माइनस करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, प्रॉफिट मिलेगा। ये चीज़ यहाँ पर दी नहीं जाएगी, ये आपको खुद से सोचना है, ठीक है। तो सबसे पहले आ, मैं यहाँ एक टेबल बनाता हूँ, सात आर्टिकल्स के नाम लिख देता हूँ। Article one, two, three, four, five, six and seven. There are seven articles, उनके मैंने नाम लिख दिए। अब आ, एक चीज और दी गई है, अगर आपने इंफॉर्मेशन पढ़ी है ध्यान से तो आपको पता होगा कि एवरेज के बारे में और दिया गया, मतलब सातों के सेल्स का या प्रॉफिट का या एक्सपेंडिचर का एवरेज, है ना, तो एवरेज मैंने यहाँ लिख दिया। There are seven articles. सबसे पहले मैं यहाँ लिखूंगा सेल्स, ठीक है, फिर लिखूंगा expenses, and finally sales minus expenses is nothing but profit, है ना। तो तीन चीजें हमको यहाँ पर लिखनी है। जल्दी से मैंने ये टेबल बना दी। यस, Sales, expenses and profit. अब सबसे पहले we'll go through this first paragraph जहां पर हमें सेल के बारे में डेटा दिया गया है। अब सिंस सारी वैल्यू मल्टीपल ऑफ थाउजेंड में है तो मैं पैंतालीस हजार को पैंतालीस हजार ना लिखकर केवल पैंतालीस लिखूंगा तो ज्यादा बेटर रहेगा, है ना। तो average sale of all the articles were forty five thousand. सारे आर्टिकल्स की जो एवरेज सेल है वो फोर्टी फाइव थाउजेंड है, तो मतलब सेल्स का जो एवरेज है वो है पैंतालीस हजार। यस, वो मैंने यहाँ लिखा। जो जो इन्फॉर्मेशन दी गई है पहले हम वो लिख लेंगे, उसके बाद जो निकालनी होगी उसमें हमें दिमाग लगाना पड़ेगा। अच्छा, which was same as article four, तो आर्टिकल फोर की जो सेल है वो भी पैंतालीस हजार है, ठीक है। आर्टिकल फोर की जो सेल है वो भी कितनी है, पैंतालीस हजार। यस, अब हम आगे बढ़े। Article one had the least sale and article six had the highest sale, ठीक है। आर्टिकल वन की जो सेल है वो मिनिमम है, ठीक है। आर्टिकल वन की जो सेल है वो क्या है, मिनिमम है। Article six, article one had the least and article six had the highest sale which was fifty two thousand. तो आर्टिकल सिक्स की जो सेल है वो मैक्सिमम है, मतलब इससे ज्यादा कोई नहीं हो सकता, और ये वैल्यू है फिफ्टी टू थाउजेंड, मतलब इनमें से कोई भी वैल्यू फिफ्टी टू से ज्यादा नहीं हो सकती, ठीक है। आगे अगर बढ़े तो sales of no two articles was same and the sales of article seven was forty eight thousand. तो आर्टिकल सेवन की जो सेल है वो फोर्टी एट थाउजेंड है और कोई भी वैल्यू यहाँ पर सेम नहीं है, मतलब इनमें से कोई वैल्यू सेम नहीं है। एवरेज के बराबर तो ये हो सकती है, है ना, एवरेज इज डिफरेंट चीज है, वही जैसे ये एवरेज के बराबर है तो एवरेज के बराबर कोई वैल्यू हो सकती है, पर ये आपस में वैल्यू सेम नहीं होंगी, ठीक है। अब इसके आगे हम बढ़ते हैं तो सेल्स के बारे में तो केवल इतना ही दिया गया है। अब आते हैं प्रॉफिट पर। Average profit on all the article was same as the profit on article one, ठीक है। तो ये जो आर्टिकल वन का प्रॉफिट है वो एवरेज के बराबर है, यस एवरेज के बराबर है, पर एवरेज कितना है वो हमें नहीं दिया गया, ठीक है। And article seven, article seven is also equal to average, तो आर्टिकल सेवन भी एवरेज के बराबर है, यस। चलिए आगे अगर हम बढ़ें तो आगे हमें दिया गया है highest profit of ten thousand was earned on article six. Article six पर जो प्रॉफिट हुआ है वो टेन थाउजेंड है एंड that is maximum, इससे ज्यादा कोई प्रॉफिट नहीं है इनमें से, राइट। इसके आगे अगर हम बढ़े तो आगे अगर देखते हैं तो आगे दिया गया है profit of five thousand was obtained on article two and it was minimum. तो आर्टिकल टू पर फाइव थाउजेंड का प्रॉफिट है एंड it is minimum, इससे कम कोई वैल्यू यहाँ पर नहीं हो सकती, यस। अभी तक तो चीज़ें स्मूथ चल रही हैं, जो जो दिया गया हम वही लिखते जा रहे हैं। प्रॉब्लम कब आएगी, चैलेंज कब आएगा, जब जो नहीं दिया गया वो निकालना पड़ेगा। तो चलिए अभी जो दिया गया है वो तो लिखते हैं, है ना, एंड दिस इज मिनिमम, तो फाइव थाउजेंड है एंड ये मिनिमम वैल्यू है। आगे देखें, अब एक्सपेंसेस के बारे में दिया गया, average expenses on all the articles was thirty eight thousand.
तो एक्सपेंसेस का जो एवरेज है वो कितना है, 38,000। Yes, and which was same as article 5। ठीक है, तो आर्टिकल 5 के बराबर है, तो आर्टिकल 5 में भी क्या है, 38,000। चलिए, highest expenses was there on article 6। Article 6 पर जो एक्सपेंसेस है वो मैक्सिमम है, है ना, मैक्सिमम एक्सपेंसेस है। ठीक है, the lowest expenses of 31,000 was there on article 1। तो आर्टिकल 1 पर लोएस्ट है, मिनिमम वैल्यू है, and this is 31,000। Yes, आगे अगर हम बढ़े, ठीक है, the expenses on article 6 and sales on article 2, article 3 what's what same. ठीक है, तो आर्टिकल 6 का एक्सपेंसेस अगर ये सपोज वैल्यू x है and sales on article 3 they are same, यही दिया है ना, एक बार क्रॉस चेक कर लेते हैं। The expense on article 6 and sales on article 3 were same, है ना, तो ये वैल्यू इस इसके बराबर है, this value is equal to this. Okay, and sales on expenses on no two articles were same, है ना, किसी भी दो आर्टिकल के जो एक्सपेंसेस हैं वो सेम नहीं हो सकते, मतलब each value has to be different. अच्छा, ऐसा प्रॉफिट के केस में नहीं दिया गया, तो प्रॉफिट के केस में तो सेम हो सकता है और सेम आ, मतलब है भी, आप देखो ये भी एवरेज के बराबर है, ये भी एवरेज के बराबर है, मतलब ये वैल्यू इक्वल है। तो एवरेज के प्रॉफिट के केस में ऐसा कुछ नहीं दिया गया कि they are they have to be different, पर सेल्स की सारी वैल्यू डिफरेंट होनी चाहिए और एक्सपेंसेस की भी सारी वैल्यू डिस्टिंक्ट होनी चाहिए, ऐसा हमें दिया गया है। अब हम इससे आगे बढ़ते हैं, ये तो वो चीज़ थी जो हमें डायरेक्ट दी गई थी। अब इनडायरेक्टली हम क्या क्या निकाल सकते हैं, देखो आप देखो कि सेल्स माइनस एक्सपेंसेस होता है प्रॉफिट, तो average sale minus average expense बराबर एवरेज प्रॉफिट। सीधी बात है कि नंबर ऑफ आर्टिकल तो दोनों चीजों के लिए सेम है। तो 45 minus 38 is how much, 7, तो ये वैल्यू 7 आ गई। एवरेज अगर 7 है तो मतलब ये वैल्यू भी 7 हो गई और ये वैल्यू भी एवरेज के बराबर है, तो ये भी 7 हो गई। अच्छा, sales minus sales minus expenses equal to profit, तो कहना इससे कि सेल्स बराबर एक्सपेंसेस प्लस प्रॉफिट, तो यहाँ पर एक्सपेंसेस और प्रॉफिट को आप ऐड करोगे तो 31 प्लस 7 ये वैल्यू आ जाएगी 38 एंड this is minimum. इसी तरीके से सेल्स माइनस प्रॉफिट करेंगे, सेल्स माइनस प्रॉफिट बराबर एक्सपेंसेस, तो this is 52 minus 10, so this becomes 42। Yes, अच्छा अगर ये 42 है तो ये भी 42 हो गया क्योंकि दोनों बराबर दिए गए हैं हम, राइट। इसमें भी हम देखें तो एक्सपेंसेस सेल्स माइनस प्रॉफिट, तो 48 माइनस 7 is what 41, ये वैल्यू आ गई। अब इसके अलावा तो अभी हम कुछ और नहीं निकाल सकते डायरेक्टली, है ना। तो अब यहाँ पर आपको मेन काम अब स्टार्ट होता है, है ना, जो मेन सोचने का काम है, लॉजिक लगाने का काम है, वो अब स्टार्ट होगा। तो जैसे कि यहाँ पर ये दो वैल्यूज मिसिंग है, तो सपोज मैंने इन वैल्यूज को मान लिया, एक वैल्यू को मान लिया ए और दूसरी वैल्यू को मैंने मान लिया बी। तो क्या मैं यहाँ से ए प्लस बी निकाल सकता हूँ? आप मुझे बताइए कि क्या हम यहाँ से ए प्लस बी की वैल्यू निकाल सकते हैं? यस, हम इनका टोटल निकाल सकते हैं because we know average is 45 and 7 articles are there. तो 45 into 7 is how much? 7 5 35, carry 3।
315। तो टोटल इन सबका क्या हो गया, इन सातों वैल्यूज का टोटल है 315। 315 में से बाकी ये सारी वैल्यूज हम माइनस करेंगे तो we know के fifty two plus forty eight is hundred, hundred plus this is forty plus forty, दो इसको दे दो तो 80, तो it is 180, 180 plus 45 is 225। तो इसमें से हमने 225 कर दिया माइनस, जब इसमें से 225 माइनस किया तो 90 बचा। मतलब ये ए और बी जो दो वैल्यूज मिसिंग है इनका सम जो है 90 होना चाहिए। अब 90 तो बहुत तरीके से हो सकता है, यस, केवल सम 90 होने से मतलब नहीं है ना, सम तो इनमें मैं कोई भी वैल्यू रख सकता हूँ 90 लाने के लिए, है ना। तो भाई क्या वैल्यू रखी जाए जो यहाँ पर सेटिस्फाई कर जाए। तो अब आपको यहाँ पर ये चीज सोचनी है कि ये जो वैल्यू है, हमें ये पता है कि ये जो वैल्यू है यहाँ पर जो प्रॉफिट की वैल्यू आएगी, यहाँ से ये सोचना है आपको, प्रॉफिट की minimum value is known as well as maximum value is known. तो I know the range of this, I know the range has to be from 5 to 10। Yes, ये जो प्रॉफिट है मिनिमम वैल्यू 5 है, मैक्सिमम 10 है, तो इसकी भी जो रेंज है वो 5 टू 10 के बीच में होनी चाहिए। Can I say that safely? Yes, 5 से कम नहीं हो सकता और 10 से ज्यादा नहीं हो सकता, because this 5 is minimum and 10 is maximum. तो अगर ये 5 होता है तो कैन I से कि जो सेल है वो होता है एक्सपेंसेस प्लस प्रॉफिट, तो 38 plus 5 will become what? 38 plus 5 becomes 43 and 38 plus 10 becomes 48। मतलब ये जो बी की वैल्यू है वो 43 से 48 तक के बीच में वेरी करेगी। तो क्या क्या हो सकती है? 43, 44, 45, 46 एंड 47 हो सकती है एंड 48 हो सकती है, राइट। ये सारी वैल्यूज पॉसिबल हैं because of this limitation, because 5 to 10 के बीच में प्रॉफिट हो सकता है। अकॉर्डिंगली जो सेल होगी वो 38 प्लस 5 एंड 38 प्लस 10 यानी कि 43 एंड 48 के बीच में होगी। तो बी की वैल्यू की रेंज हमें पता लग गई। सबसे पहली चीज तो ये आपको ये ट्रिक, ये ट्रिक क्या मतलब ये पॉइंट, ये लॉजिक स्ट्राइक करना चाहिए दिमाग में। उसके बाद अब अकॉर्डिंगली अगर मैं ए की वैल्यू निकालूं तो 43 में क्या ऐड करूंगा, ये आ जाए तो 47 ऐड करूंगा, है ना। तो ये बढ़ता जा रहा है, इसको घटाते जाओ, 46, 45, 44, 43, 42, यस। अब ये तो पॉसिबल नहीं है because इसमें क्या हो रहा है कि दोनों वैल्यूज सेम हो रही हैं, और सेम तो हो नहीं सकती ना ये वैल्यूज, राइट, ये सेम नहीं हो सकती, राइट। इसके अलावा बाकी सारी वैल्यूज देखो, 43 यहाँ पर आ सकता है कि 47, 43, यस आ सकता है because ये रिपीट नहीं हुए हैं कहीं, because value distinct होनी चाहिए ना। 46, 44 आ सकता है कि आ सकता है, ये भी रिपीट नहीं हुए हैं। 44, 46 भी आ सकता है, ठीक है। 43, 47 आ सकता है क्या? 43 एंड 47 भी आ सकता है, बिल्कुल आ सकता है। 42 एंड 48 बयालीस और अड़तालीस नहीं आ सकता। बयालीस और अड़तालीस क्यों नहीं आ सकता? बिकॉज अड़तालीस यहाँ पर पहले से ही है। तो now we are left with these four possibilities, first, second, third and fourth. अब चलिए ठीक है, यहाँ पर तो सब ठीक है, तैतालीस, चौवालीस, छियालीस और सैंतालीस में से कुछ भी आ सकता है। लेकिन अगर मैं इसकी बात करूं तो इसमें अगर मैं सपोज सैंतालीस रखता हूं तो सोचो यहाँ क्या आएगा। I know expense बराबर सेल्स माइनस प्रॉफिट। अगर मैंने यहाँ पर सैंतालीस रखा तो सैंतालीस माइनस पांच यहाँ पर क्या आएगा, सैंतालीस माइनस पांच, सैंतालीस माइनस पांच होता है बयालीस। यहाँ बयालीस आ सकता है क्या? नहीं आ सकता, बिकॉज बयालीस यहाँ पर पहले से ही है। These all values have to be distinct ना, तो अगर यहाँ बयालीस रखूंगा तो बयालीस रिपीट हो जाएगा, तो दैट्स वाई यहाँ सैंतालीस वाला केस एलिमिनेट हो गया। अगर मैं छियालीस यहाँ रखता हूँ, forty six minus five this becomes forty one, पर फोर्टी वन भी यहाँ पर पहले से ही है, so this is also ruled out, right. इसी तरीके से अगर मैं यहाँ फोर्टी फोर रखूंगा तो forty four minus five, forty four minus five is thirty nine, which is quite possible. अगर फोर्टी थ्री रखूंगा तो forty three minus five becomes thirty eight, thirty eight is not possible because thirty eight is already there. तो there we are left with only one possibility जो कि यहाँ पर आएगी, तो वो क्या है, फोर्टी फोर एंड फोर्टी सिक्स, है ना। तो ये है फोर्टी फोर और यहाँ पर हो गया चौवालीस और यहाँ पर क्या हो गया छियालीस। यस, तो these values now we are done with them. अब देखो ये छियालीस माइनस अड़तीस ये कितना हो जाएगा, एट हो जाएगा, तो यहाँ पर प्रॉफिट आ गया एट। यस, ये भी वैल्यू मिल जाएगी हमें, forty four minus five is nothing but forty four minus five is nothing but thirty nine, है ना। तो ये वैल्यू आ गई। अब बची मेरे पास ये दोनों वैल्यूज। अब मैं सेम चीज इनके लिए भी करता हूँ। सपोज मैंने इनको ए प्लस बी मान लिया, ठीक है, मैंने इनको क्या मान लिया, ए प्लस बी, मैंने इसको ए मान लिया और इसको मान लिया बी। तो can I calculate A plus B? Yes, इनका जो टोटल है वो हम निकाल सकते हैं, thirty eight into seven, thirty eight into seven, seven eight जा फिफ्टी सिक्स कैरी फाइव, सेवन थ्री जा twenty one plus five becomes twenty six. तो इनका टोटल है टू सिक्सटी सिक्स। टू सिक्सटी सिक्स में से इन सबका सम माइनस करते हैं, इसमें से इसको एक दे दिया तो चालीस प्लस तीस सत्तर हो गया, दो इसको दे दिया चालीस चालीस अस्सी हो गया, अस्सी प्लस सत्तर डेढ़ सौ, डेढ़ सौ प्लस इकतालीस वन नाइन्टी वन। तो इसमें से मैंने माइनस कर दिया वन नाइन्टी वन, तो ये कितना बचा फाइव और ये बचा सेवन। तो मतलब इन दोनों का सम क्या होना चाहिए सेवेंटी फाइव, इन दोनों का सम सेवेंटी फाइव। अब देयर आर मल्टीपल वेज यहाँ पर हम सेवेंटी फाइव बना सकते हैं। तो again we'll apply the same logic जो हमने यहाँ पर लगाया था। हमने देखा था कि इसकी रेंज क्या होगी, तो मैंने देखा कि भाई इसकी जो रेंज है वो फाइव टू टेन के बीच में होगी, है ना, because least value is five, highest value is ten. अगर ये फाइव टू टेन के बीच में होती है तो एक्सपेंसेस होता है सेल्स माइनस प्रॉफिट, तो forty five minus five is forty and forty five minus ten is nothing but thirty five. तो यानी कि पैंतीस और पैंतीस और चालीस के बीच में होनी चाहिए ये वैल्यू। भाई अगर मैं यहाँ दस रखता हूँ तो पैंतालीस माइनस दस पैंतीस आएगा, और यहाँ पाँच रखता हूँ तो पैंतालीस माइनस पाँच क्या होगा, चालीस होगा। तो हम ये कह सकते हैं।
पैंतीस और चालीस के बीच में वैल्यू होनी चाहिए, तो पैंतीस हो सकता है, छत्तीस हो सकता है, सैंतीस, अड़तीस, उनतालीस और चालीस। These values are possible. Now we talk about them. तो अगर ये पैंतीस है तो ये कितना होगा, चालीस होगा, राइट। इसको बढ़ाते जा रहे हो, इसको घटाते जाओ, thirty nine, thirty eight, thirty seven, thirty six, thirty five, ठीक है। अब फोर्टी एंड थर्टी फाइव हो सकते हैं क्या? हो सकते हैं, बिकॉज ये रिपीट नहीं हुए हैं। थर्टी नाइन, थर्टी सिक्स हो सकते हैं? बिल्कुल नहीं हो सकते। वाई? बिकॉज थर्टी नाइन यहाँ पहले से ही है। और थर्टी सिक्स और थर्टी नाइन भी नहीं हो सकते फिर, it's according to, because thirty nine तो पहले से ही है, है ना। आ, क्या थर्टी एट एंड थर्टी सेवन हो सकते हैं? थर्टी एट एंड थर्टी सेवन नहीं हो सकते बिकॉज थर्टी एट यहाँ पर पहले से ही है, तो ये भी रूल्ड आउट हो गया। थर्टी सेवन, थर्टी एट भी नहीं हो सकता। तो चालीस पैंतीस या पैंतीस चालीस में से कुछ एक होगा, या तो यहाँ चालीस या पैंतीस आएगा, या फिर यहाँ पैंतीस और यहाँ चालीस आएगा, राइट। अब सपोज कि मैं यहाँ पर पैंतीस चालीस रख देता हूँ, अगर मैं यहाँ चालीस रखता हूँ, सपोज कीजिए कि मैंने यहाँ चालीस रख दिया और यहाँ पैंतीस रख दिया, तो बयालीस माइनस चालीस कितना आएगा, यहाँ पर दो आएगा। फोर्टी टू माइनस फोर्टी यहाँ पर टू आएगा, which is not possible because minimum value is five, तो टू can not be there ना। So that's why I can not put this possibility because बयालीस माइनस चालीस यहाँ दो आ जाएगा। तो मुझे यहाँ क्या रखना पड़ेगा, यहाँ पैंतीस और यहाँ रखना पड़ेगा चालीस, राइट। तो बयालीस माइनस पैंतीस हो गया सात और पैंतालीस माइनस चालीस हो गया पाँच। तो that's it, we are done with the table. तो टेबल कंप्लीट हो गई। उसके बाद क्वेश्चन का आंसर करना तो बहुत मामूली सी बात है। क्वेश्चन तो देखो ये है पांच, what was the expense on article two, what was the profit on article four, what was the profit percent on article four, है ना। तो ये तो आप आराम से वैल्यूज यहाँ से निकाल कर क्वेश्चंस का आंसर कर सकते हैं। मेन काम था ये टेबल बनाना, है ना, लॉजिकली यहाँ पर सोचना। तो होपफुली ये डीआई आपको पसंद आया होगा, है ना। कुछ नए पैटर्न का आपको डेफिनेटली लगा होगा, कुछ नया आपको सीखने को मिला होगा इन टर्म्स ऑफ लॉजिक। चलिए तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट सेशन में। होपफुली आप इसको अगर पसंद आया है तो लाइक भी कर देंगे। Thank you so much.